गण सेना का मुखिया एक बार देवताओं ने गणों का मुखिया चुनने का खैसला किया इस कारे के लिए देवताओं में एक प्रतियोगिता रखी गए प्रतियोगिता ये थी कि पूरे संसार का ब्रह्मन जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी किया जाए ब्रह्मन करने की बाद दुबारा से भगवान शेव के चर्णों में प्रस्थान किया जाए देवताओं ने अपने अपने वाहन लिये और ब्रह्मन शुरू गर दिया गनेश जी ने भी इस दौर में भाद लिया लेकिन उनके भारी शरीर का एक चूहे पर सवार होना उनके लिए अनुप्योग्त था उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की और रास्ते में रिशी नारत से मिले रिशी नारत में पूछा कि वे कहां जा रहे हैं गनेश जी को गुस्ता आया और वे दुविधा में पढ़ दे उन्होंने सोचा कि यात्रा की शुरूात में एक अकेले ब्रामन से मुलाकार अशुब होती है नारत जी ब्रामनों में सबसे महान थे और स्वेम ब्रह्मा जी के बेटे थे लेकिन फिर भी यह एक अशुब लगत था इसके अलावा यह भी अच्छा नहीं माना जाता था कि यात्रा के बीच में लक्षे की और जाते हुए कोई ये पूछे कि कोई कहा जा रहा है इस तरह गनेजी ने खुद को दोगुना बदकिस्मत महसूस किया लेकिन रिशी नारत को वे कुछ नहीं कह सकते हैं लेकिन महान ब्रामन उनकी गुस्से को शान्त करने में सफल हो गये गनेजी ने उन्हें अपनी उदासी के बारे में बताया उन्होंने उन्हें अपनी जीतने की तीवर इच्छा के बारे में भी बताया नारत जी ने उन्हें होसला दिया उन्होंने उसे पीछे हटने को नहीं कहा बलकि होसला देते हुए कहा जिस तरह एक मात्र बीच से एक बड़ा पेड जनम लेता है उसी तरह एक मात्र राम नाम के बीच से ये पूरा ब्रह्मांड बैदा हुआ है इसलिए मैदान पर राम का नाम लिखो उसके आसपास एक चक्कर लगाओ और भगवान शिव जी के पास जलती से अपना पुरसकार प्राप्त करने के लिए पहुँच जाओ गनेची अपने पिता के पास वापस लोते उन्होंने पूछा वे इतनी चल्दी दोड कैसे पूरी करके आ गए गनेची ने उन्हें नारची से हुई बात के बारे में बताया भगवान शिव ने उनके उत्तर से खुश होकर अपने बेटे को विजही कुशित किया और उसी पल से उन्हें गनपती और विनायग के नाम से विबुशित किया जाता है